जय हिंद दोस्तों। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा अनअकैडमी के बारे में, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर आप इसको ज्वाइन करके इसके प्लस फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो, जिसमें कि आपको लाइव क्लासेस मिलेगी जो कि आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर के माध्यम से दी जाएगी। साथ ही आपको मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी यहाँ पर दी जाएगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कि रिसेंटली अनअकैडमी ने यहाँ पर आपकी के वी एस पी आर टी की जो बैचेस है वो स्टार्ट कर दी है। बेसिकली आपकी पंद्रह अक्टूबर से हो जाएगी। तो अगर आप यहाँ पर एक सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको ऑल बैचेस मिल जाएगी। फिर इसके अलावा आपका जो अन्य कोर्स है जो कि है आपका सी टी टी का, ये आपकी बैच बारह अक्टूबर से स्टार्ट हो, हो चुकी है, तो ये भी आपको इसी सब्सक्रिप्शन लेने पर मिल जाएगी। तीसरा आपका यहाँ पर आता है डी ट्रिपल एस बी का जनरल पेपर, तो इसकी भी बैच आपकी आठ अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी है और आपको ऑल बैचेस के फीचर यहाँ पर मिल जाएंगे। तो अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक यूज करना है और यूज करने पर अगर आप यहाँ पर मेरे कोड जी डी एच टेन को इस्तेमाल करते हो तो आपको यहाँ पर टेन परसेंट की छूट मिल जाएगी। अगर आप एक मंथ का कोर्स लेते हो तो आपको बारह सौ रुपये पे करने, बारह मंथ का लेते हो तो आपको छः हज़ार रुपये करने होंगे, जिसमें कि आपको फिफ्टी एट परसेंट की ऑफ मिलेगी। तो अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो आज ही आप इसके ऐप को डाउनलोड कर लीजिए या फिर नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन का जो लिंक है उसको यूज कर लीजिए। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Indian army SSC technical man 56 and SSC technical women 27 online form 2020-2021 के बारे में कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है और आप यहाँ पर ऑफिसर्स एंट्री के अंदर देख सकते हो कि आपके दो नोटिफिकेशन ऐड किए गए हैं। एक है एसएससी टेक्निकल मैन 56 और दूसरा है आपका एसएससी टेक्निकल वुमेन 27। तो यहाँ पर जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने पीडीएफ आ जाएगा, जहां पर आप ये चेक कर सकते हो कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है। तो यहाँ पर इसमें अनमैरिड मेल ही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे और अनमैरिड फीमेल ही अप्लाई कर पाएंगी। एज लिमिट आपकी कितनी रखी गई है तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो, जो कि बीस से सत्ताईस साल के बीच है। आपको जिस भी एसएससी टेक्निकल मैन का चेक करना है या फिर फीमेल का, वो आप यहाँ पर पीडीएफ ओपन करके चेक कर सकते हो। और इसमें जो आपसे क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो यहाँ पर आपकी इंजीनियरिंग की योग्यता मांगी है। तो चलिए अब बात करते हैं कि कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है। तो यहाँ पर आपको आना है और ऑफिसर सिलेक्शन में जो आपको दिया जा रहा है officer officers entry apply login, इसके ऊपर क्लिक करना है, जिसका डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप उस लिंक को ओपन कर लीजिए और उसके ओपन करने के बाद आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको इसमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो आपको सिंपली रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस आएंगे, आपको यहाँ से इनको कंटिन्यू करना होगा और कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जानकारी आ जाती है जो कि अभी आपको यहाँ पर भरनी है। I have, अगर आपके पास आधार नंबर है तो यहाँ पर आधार नंबर चूज कीजिए, इनरोलमेंट नंबर है तो यहाँ पर ये सिलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो अगर आपके पास ये दोनों चीज़ नहीं है तो नन के ऊपर सिलेक्ट कर दीजिए। इसको करने के बाद आपको देखने को मिलेगा कैंडिडेट नेम, तो जो भी आपका नाम है वो यहाँ पर आपको दसवीं की मार्कशीट के अनुसार भर देना है। फादर फादर और गार्जियन नेम, या तो अपने जो आपके पिताजी है उसका नाम लिखिए या फिर अपने अभिभावक का नाम यहाँ पर एंटर कर दीजिए। ये एंटर करने के बाद नीचे आप देखोगे मदर्स नेम, तो आपको अपनी माताजी का नाम यहाँ पर एंटर कर देना है। इसको एंटर करने के बाद आपकी जो भी डीओबी है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी होगी। पहले ईयर सेलेक्ट कीजिए, फिर यहाँ से मंथ और यहाँ से डे सेलेक्ट कर लीजिए, तो आपकी डीओबी आ जाएगी। आपकी ईमेल आईडी क्या हो यहाँ पर आपको एंटर करनी है और जो आपका वैलिड मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद जितनी जानकारी आपने यहाँ पर भरी है इन सबको एक बार चेक करना है और फिर आपको नीचे आकर के सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा जिसमें कि आपको ओटीपी वेरिफिकेशन करना होगा और जो आपका ओटीपी है वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के ऊपर सेंड किया है, वो ईमेल आईडी आपको ओपन करनी है। वहां पर आपको मेल मिल जाएगी जिसमें कि आपको एक ओटीपी दिया गया है, तो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है और जो कैप्चा कोड नीचे दिया जा रहा है कैप्चा कोड फिलअप करना है और फिलअप करने के बाद आपको सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। यहाँ पर आपका name, father name, mother's name already fill up है। अब यहाँ पर आपको चूज करना है आपका जेंडर, तो जो भी आपका जेंडर है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा। फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आती है मैट्रिकुलेशन टेंथ, यानी कि आपने टेंथ किस बोर्ड से की है, अगर इनमें से किसी एक बोर्ड से की है वो चूज करना है, नहीं तो आप स्टेट बोर्ड सेलेक्ट करके यहाँ पर अपना बोर्ड, अपनी जो स्टेट है वो सिलेक्ट कर सकते हो। फिर आती है मैट्रिकुलेशन टेंथ सर्टिफिकेट नंबर, यानी कि जो आपकी दसवीं की मार्कशीट है उसका सर्टिफिकेट नंबर क्या आता है यहाँ पर आपको भरना है। साथ ही उसका जो फाइल है वो यहाँ पर आपको अपलोड भी करनी होगी, जिसका साइज आपका दो सौ के बी से कम ही रहना चाहिए। तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपकी फाइल मौजूद है वहाँ पर जाकर के आपको उसको सिलेक्ट करके अपलोड करना है। मैं यहाँ पर आपको एक रैंडम इमेज अपलोड करके दिखाता हूँ, तो चलिए मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद उसका नाम यहाँ पर आ जाएगा। एलिजिबल क्वालिफिकेशन, इसमें अप्लाई करने के लिए आपसे ग्रेजुएट की जो आपकी बी बीटेक की योग्यता वो मांगी है। तो यहाँ पर बेसिकली आप नोटिफिकेशन में जाकर के चेक भी कर सकते हो कि आपसे एग्जैक्टली क्या क्वालिफिकेशन मांगी है। तो इसमें इंजीनियरिंग की योग्यता मांगी है, तो यहाँ से हम चलिए जो हमारी क्वालिफिकेशन है वही सिलेक्ट कर लेते हैं। ये सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपियरिंग या फिर पास्ट वो चूज करना होगा। बेसिकली इसमें past candidate appearing candidate apply कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो कि अपियरिंग पर भी एप्लीकेबल है। फिर यहाँ पर डेट ऑफ इनरोलमेंट, तो यहाँ पर दोस्तों आपको डेट ऑफ इनरोलमेंट यानी कि कब आप इनरोल्ड हुए थे, इसमें अगर आप इसकी जानकारी भर रहे हो जो कि नीचे है, सेना, नौसेना और वायुसेना की सेवा में अन्य अभ्यर्थियों के लिए योग्य। बेसिकली अगर आप फ्रेशर हो आपको ये भरने की आवश्यकता नहीं है। फिर आपको इस तरफ आना है, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी दी जा रही है, आपके पास क्या है आप इसमें से यहाँ पर चूज कर सकते हो, जो कि बेसिकली आपने नहीं किया। आधार इनरोलमेंट नंबर अगर आप देना चाहते हो तो आप यहाँ पर अभी भी दे सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ से आपको चूज कर लेना, जो कि आपको तब काम आएगा जब आप अपना पासवर्ड भूल जाओगे, और आपका जो भी क्वेश्चन है उसका आंसर आपको यहाँ पर लिख करके उसको याद भी रख, रखना होगा। फिर दोस्तों यहाँ पर है आपके सामने पासवर्ड रिक्वायरमेंट। अब यहाँ पर आपको एक पासवर्ड डाल देना है जो कि कम से कम आठ कैरेक्टर का होना चाहिए और वो पासवर्ड दोबारा से डाल करके आपको कंफर्म करना है और फिर जो कैप्चा कोड दिया जा रहा है कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिलअप करना है और जितनी भी जानकारी आपने यहाँ पर अभी तक भरी है, इन सभी जानकारी को एक बार चेक करने के बाद पूरी तरीके से श्योर होकर के सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे you have to upload your photo and signature before to apply any application. तो यहाँ पर आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा, आपको इसको ओके करना है और ओके करने के बाद यहाँ पर आपकी जानकारी भी दी जा रही है जो कि अभी तक आपने इस फॉर्म को भरने में इस्तेमाल की है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जो फोटो है वो अपलोड करना ही होगा, तो आपको अपडेट के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ओके करना है और ओके करने के बाद आता है फोटो एंड सिग्नेचर। जो आपका फोटो है वो पाँच से बीस के बी के बीच रहना चाहिए, तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका फोटो है वो आपको सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर इस इमेज को सिलेक्ट करते हैं जो कि एक रैंडम इमेज है और ओपन कर देते हैं। फिर आपका सिग्नेचर आता है तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है वो सिग्नेचर आपको सिलेक्ट करना होगा। तो इसको हम सिलेक्ट करते हैं और ओपन कर देते हैं। तो ओपन करने के बाद आपका सिग्नेचर यहाँ पर आ जाएगा। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे टिक करना है और टिक करने के बाद यहाँ पर जो अन्य जानकारी है वो आप कंफर्म कर पा रहे हो और आपको यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिया जा रहा है कैप्चा कोड आपको फिलअप करना है और इसको फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देखोगे रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली, आपको यहाँ से ओके करना है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कम्युनिकेशन डिटेल्स आ रही है, तो आपको कम्युनिकेशन डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर अपने एड्रेस की जानकारी भर देनी है। एक तरफ आपको भरना है आपका परमानेंट एड्रेस और दूसरी तरफ है आपका कोरस्पॉन्डेंस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस। तो जो भी आपका आ, आपका परमानेंट एड्रेस है वो एड्रेस आपको अपने डॉक्यूमेंट के अनुसार यहाँ पर फिलअप कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पर आपको अपने विलेज टाउन का नाम डालना है, स्टेट आपकी जो भी है वो स्टेट यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। उसके अंदर आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ से चूज करनी होगी। फिर आपको अपने पोस्ट ऑफिस या डिस्ट्रिक्ट का पिन कोड यहाँ पर एंटर कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पर नीचे अगर आपका एड्रेस सेम है तो इसके ऊपर टिक कर दीजिए। टिक करने पर यह जानकारी ऑटोमेटिकली इस तरफ आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी एड्रेस की जानकारी सेव हो जाएगी। अब आपको इसमें अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी का पेज आपके सामने आ जाएगा, जिसमें कि आपकी जानकारी ऑटोमेटिकली फिलअप है और आप, आप किस प्रोफाइल के लिए या कि फिर किस फॉर्म के लिए एलिजिबल हो आपको यहाँ पर देखने को मिल पा रहा है, जो कि है आपका एसएससी टेक्निकल मैन। इसके सामने अप्लाई का लिंक, तो आपको अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, आपको यहाँ से इनको कंटिन्यू करना है और कंटिन्यू करने के बाद जो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है आपको उसको चेक करना है और कुछ जानकारी को आपको यहाँ पर भरना भी होगा। तो यहाँ पर नेशनलिटी में आपको अपनी नेशनलिटी इंडियन चूज कर लेनी है। फोटो में आपको सेम तरीके से चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके अपना फोटो अपलोड करना होगा। तो चलिए हम यहाँ से इस फोटो को सिलेक्ट करते हैं और ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको सेम तरीके से चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर आपका सिग्नेचर है वो आपको सिलेक्ट करना है। ये सिलेक्ट करने के बाद ओपन कर लीजिए और ओपन करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये जानकारी आपकी सेव हो जाएगी। अब यहाँ पर आपके सामने आती है कम्युनिकेशन डिटेल्स, यानी कि आपके एड्रेस की जानकारी। तो यहाँ पर आप सेम तरीके से अपने एड्रेस की जानकारी भर दीजिए और भरने के बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दीजिए। सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आएगी एजुकेशन डिटेल्स, तो जिसमें कि सबसे पहले है टाइप ऑफ स्कूल। तो यहाँ से आपको चूज कर लेना जिस तरह का भी आपका स्कूल है। अगर इनमें से है तो कोई सिलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो अदर्स के ऊपर क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आता है अदर स्कूल, तो जो भी आपके स्कूल का स्कूल नेम है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। तो चलिए यहाँ पर हम इसको फिलअप कर देते हैं। Roll number of ten plus two, यानी कि यहाँ पर आपको बारहवीं का जो रोल नंबर है वो एंटर करना होगा। तो चलिए हम इसको फिलअप कर देते हैं। फिर आता है वेदर डिप्लोमा होल्डर और नोट, क्या आपके पास डिप्लोमा है, अगर है तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना होगा। इसके बाद है aggregate percentage of marks obtained in class twelfth, यानी कि आपकी ट्वेल्थ के अंदर सभी सब्जेक्ट को मिलाकर के कितनी परसेंटेज थी वो आपको यहाँ पर भरनी होगी। फिर है मेन इंजीनियरिंग स्ट्रीम, तो यहाँ पर आपकी इंजीनियरिंग की स्ट्रीम कौन सी है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। ये सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफाइड इक्विवेलेंट स्ट्रीम, तो यहाँ पर आपको फिर से इसको सिलेक्ट करना होगा। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आना है और आपको देखने को मिलेगा date of joining engineering course, यानी कि जो आपका इंजीनियरिंग का कोर्स है ये आपने कब ज्वाइन कर लिया था वो डेट यहाँ पर आपको भरनी है। तो चलिए हम यहाँ पर एक डेट डाल देते हैं और इसको भर देते हैं। फिर date of completion of engineering course, आपने ये कोर्स कब कंप्लीट कर लिया था वो यहाँ पर आपको भरना होगा। तो यहाँ पर डेट डाल लीजिए सेम तरीके से और जो मंथ है वो सिलेक्ट कर लीजिए। फिर है नेम ऑफ कॉलेज, आपने किस कॉलेज से की है तो आपको अपने इस कॉलेज का नाम लिखना होगा। मैं आप यहाँ पर शॉर्ट में नाम दे रहा हूँ, बट आपको अपने कॉलेज का पूरा नाम देना है। नेम ऑफ यूनिवर्सिटी, अगर आपने डायरेक्टली यूनिवर्सिटी से किया तो अपनी यूनिवर्सिटी का नाम दोनों जगह पर भर दीजिए, वो भी फुल फॉर्म के साथ में। टाइप ऑफ यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पर आपको चूज कर लेना है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी है या फिर स्टेट यूनिवर्सिटी है। फिर है state in which university located, यानी कि किस यूनिवर्सिटी किस स्टेट के अंदर आपकी यूनिवर्सिटी लोकेटेड है वो आपको सिलेक्ट करना होगा। ये करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और आपको देखने को मिलेगा मार्क्स ऑब्टेनिंग इन ग्रेजुएशन। तो यहाँ पर आपके सेमेस्टर वाइज विकल्प आ चुके हैं, तो टोटल मार्क्स यहाँ पर आपको डालने हैं। जैसे कि यहाँ पर हम सेमेस्टर के जो फर्स्ट सेमेस्टर सेमेस्टर के जो टोटल मार्क्स है वो यहाँ पर डाल देते हैं, उसमें से आपको कितने आए थे वो यहाँ पर आपको भरना होगा। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, आपको अपनी जानकारी अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर भर देनी है। इसके बाद दोस्तों आपको सेम तरीके से सेमेस्टर टू, सेमेस्टर थ्री इस प्रकार से सब जानकारी भरनी है और भरने के बाद यहाँ पर आपको कैलकुलेट भी आप इनको कर सकते हो और फिर इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद आती है डिटेल्स ऑफ प्रीवियस एसएसबी। तो यहाँ पर एसएसबी डिटेल्स अगर आपके पास है तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो कर देना है और नो करने के बाद आपको सिंपली सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आपके फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा, यानी कि अभी तक आपने इस फॉर्म के अंदर जितनी भी जानकारी भरी है आप उसको यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो आपको एक एक करके सभी जानकारी को कंफर्म कर लेना है और अगर आपको लग रहा है कि कहीं पर कोई जानकारी गलत है तो आप उसको अभी भी सही कर सकते हो, बट अगर आप एक बार यहाँ से आगे बढ़ गए तो आप इसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर पाओगे। तो अब आपको नीचे आकर के पूरी तरीके से श्योर होकर के यहाँ पर टिक करना है और टिक करने के बाद आपको सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है।
ओके करने के बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है। आपको यहाँ से इसको ओके करना है और ओके करने के बाद आप यहाँ से हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन पर जाकर के अपने फॉर्म की हिस्ट्री और यहाँ से इसके ऊपर व्यू के ऊपर क्लिक करके इसको व्यू भी कर सकते हो। तो इस प्रकार से दोस्तों आप Indian army SSC technical man and woman online form 2020 को भर पाओगे। I hope ये जो प्रोसेस है वो आपको पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।